अरे भाई आप याद रखिएगा, ताइवान की बात आप करिए, ताइवान पर नियंत्रण क्यों चीन की, चीन के लिए प्रतिष्ठा का विषय है। अगर आपको थोड़ा सा मैप से बात दिखा दें तो जी पोस्ट कोविड वर्ल्ड ऑर्डर की बात है, तो आप देखें क्यों ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण बात हो जाती है। ताइवान का मामला ये पूरा पावर पॉलिटिक्स है। कभी भी आप देखते हैं कि यथार्थवाद में ज़मीनी की लड़ाइयाँ नहीं होती। अगर हम ताइवान की बात देखें तो ये बात भी स्पष्ट है कि इधर दक्षिण चीन सागर, मैं दक्षिण चीन सागर के बाद ताइवान है, दक्षिण चीन सागर पर चीन ने अपना प्रभाव स्थापित कर ही लिया है। और दक्षिण चीन सागर का मामला ये है कि चीन कहता है कि भाई दक्षिण चीन सागर में हमारी नाइन डैश लाइन है, लिहाजा ये हमारा भूभाग है। दक्षिण पूर्व एशियाई देश कहते हैं नहीं नहीं, ये हमारी समुद्री ई ई जेड है, दो सौ नॉटिकल माइल तक तो हमारा समुद्री क्षेत्र होना चाहिए। लेकिन चीन इस बात को मानने को तैयार नहीं है और साउथ चाइना सी में पूरा उसने मिलिट्राइजेशन कर लिया है, अपने सैनिक अड्डे बना लिए हैं। तो चाइना तो बाकायदा, अब ऐसा नहीं कि चाइना केवल व्यापार ही कर रहा है, चाइना स्वाभाविक रूप से अपने सैनिक सैनिक अड्डे पूरी दुनिया बना रहा है। और चीन कहता है कि भाई सैनिक अड्डे हम क्यों नहीं बनाए। अमेरिका से जवाब पूछी जाती है कि आप पूरी दुनिया में आपके सैनिक अड्डे क्यों हैं, तो अमेरिका यही जवाब देता है कि भाई दुनिया में जो सी कम्युनिकेशन लाइन्स हैं, इसका मतलब दुनिया में व्यापार के जो रास्ते हैं खुला रखा जाए, उसके लिए पूरी दुनिया में अमेरिका का प्रभुत्व होना ही चाहिए। तो अमेरिका क्यों है कि समुद्री डाकू किसी जहाज़ को हाईजैक न करें, कोई समुद्री संचार मार्ग बंद न करे। भाई पूरी दुनिया का सबसे बड़ा व्यापार तो कम्युनिकेशन तो सी से होता है। तो अमेरिका का दावा ऐसा है। तो चीन कहता है भाई आप अगर महाशक्ति होने के नाते पूरी दुनिया में सैनिक जहाज बना सकते हो तो हम नहीं स्थापित कर सकते। ये बात तो बड़ी लॉजिकल लगती है। चीन अगर एक भी सैनिक अड्डा बना ले तो दुनिया में आ, आ, आफत आ जाएगी। अरे भाई सीधी सी बात है यार, एक महाशक्ति कैसे, गुआम में सैनिक अड्डा है अमेरिका का, भाई नॉर्थ कोरिया में भी तो यही मामला हमने बताया था, गुआम सैनिक अड्डा है। और सवाल ये है ताइवान ये है, और ये पूरा सी कम्युनिकेशन लेन ये जापान है। जापान अमेरिका के दोस्त, जापान में अमेरिका के परमाणु हथियार तैनात हैं। ओकिनावा, ओकिनावा में अमेरिकन परमाणु हथियार तैनात है जापान की सुरक्षा के नाम पर। दक्षिण कोरिया में किसके हथियार तैनात हैं? अमेरिका के, क्योंकि जापान इसे कहते हैं परमाणु छतरी देना, न्यूक्लियर अम्ब्रेला। तो जापान और साउथ कोरिया को सुरक्षा दे रखी है अमेरिका ने, यानी अमेरिका के परमाणु हथियार यहाँ तैनात हैं। ये अमेरिका के जूनियर पार्टनर हैं जिनकी साथ अमेरिका की सैन्य साझेदारी है, इनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी अमेरिका की है। इसका मतलब यह है कि कभी अगर साउथ कोरिया और जापान पे किसी का हमला हो जाता है तो ये हमला अमेरिका पर माना जाएगा, अमेरिका इसे बचाएगा।
इसका मतलब है, और ताइवान को भी सारे हथियारों की आपूर्ति कौन करता है? अमेरिका। ताइवान के हथियारों की आपूर्ति अमेरिका करता है। और आपको कहते ये वही ताइवान है उन्नीस सौ उनचास में जो साम्यवादी चीन का निर्माण हुआ था। उन्नीस सौ उनचास में साम्यवादी चीन का निर्माण हुआ था तो माओ ने मुख्य भूमि पर साम्यवादी चाइना की स्थापना किया और चाई का शेख भाग कहाँ गया? ताइवान। और ताइवान का मतलब क्या है? फार पहले का फार्मोसा। चाई का शेख वहाँ से ताइवान भाग गया, लेकिन उसके बाद ताइवान का मतलब है रिपब्लिक डेमोक्रेटिक चाइना। बाकी चाइना का मतलब क्या है? Communist Republic China. ये कम्युनिस्ट चाइना है, ये रिपब्लिक डेमोक्रेटिक चाइना है। तो ताई अब आज भी ताइवान बात ध्यान रखने की है, ताइवान संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य नहीं है। ताइवान केवल एक ही एक ही सहयोग का मेंबर है, जिसका मतलब है APEC, Asian Pacific Economic Cooperation, एशियाई प्रशांत आर्थिक सहयोग संगठन। केवल ताइवान उसी का मेंबर है, किसी भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन का ताइवान मेंबर नहीं है। एपेक की बैठक में ताइवान आता नहीं, कई बार ताइवान को जोश आ जाता है कि ताइवान कहता है भाई अब हम एपेक की बैठक में आएंगे। अमेरिकन कह रहे रुक जाओ, जब बताएंगे तब आना। अभी चीन ने कहा दिखना मत, गला दबा दूंगा, क्योंकि एक देश का दो रिप्रेजेंटेटिव कैसे हो सकता है? ताइवान और क्योंकि एपेक की स्थापना हुई 89 में, 89 में चीन इतना मजबूत तो था नहीं। 89 में चीन अपना घर देख रहा था, तो उस समय तो अमेरिका के नियंत्रण में एपेक बन रहा था, ताइवान उसमें आ गया। लेकिन आज की डेट में तो चीन बहुत शक्तिशाली हो गया है। तो चीन कह रहा है भाई कि साउथ चाइना सी पर हमारा नियंत्रण हो ही गया है, अब हम ताइवान पर अपना नियंत्रण स्थापित करेंगे। ताइवान में बहुमत चीनी मूल के लोगों का है। सेमीकंडक्टर में ये ताइवान, ताइवान और हांगकांग ये दुनिया चाइना के कैपिटलिस्ट सेंटर रहे हैं। और कहा भी जाता है चीन के आर्थिक विकास में चाइनाज डायस्पोरा का बड़ा कंट्रीब्यूशन है। लेकिन हुआ क्या उन्नीस सौ उनचास के बाद? उन्नीस सौ उनचास के बाद चीन ने तो चीन चीन ने हमेशा दावा किया कि ताइवान हमारा, ताइवान हमारा, लेकिन ताइवान का पॉलिटिकल सिस्टम चीन के पॉलिटिकल सिस्टम से अलग चलता रहा। ताइवान में लोकतांत्रिक व्यवस्था, चीन में साम्यवादी। ताइवान की सुरक्षा की जिम्मेदारी अमेरिका के, चीन उधर रसिया का दोस्त हो गया। 1971 तक संयुक्त राष्ट्र संघ में जिसे चीन समझा जाता रहा वो ताइवान था, क्योंकि अमेरिका की दोस्ती थी। 1971 के पहले संयुक्त राष्ट्र संघ का मेंबर कौन था? ताइवान। जिसे हम चीन समझते रहे वो कौन था? ताइवान था। रिपब्लिक डेमोक्रेटिक चाइना था। 71 के बाद संयोग की बात है, जैसे चाइना और अमेरिका की मित्रता हुई हेनरी किसिंजर की डिप्लोमेसी के बाद, उसके बाद अब अमेरिका ने ताइवान से कह दिया कि भाई तुम देखो असली चाइना नहीं हो, तुम जाके बैठो, अब कम्युनिस्ट चाइना संयुक्त राष्ट्र संघ में आएगा।
वहाँ तक मामला सेटल हो गया। और उस समय तक क्या किया, चाइना ने अपना चुपचाप अपने आर्थिक विकास करता रहा और जैसे जैसे उसका आर्थिक विकास होता चला गया, अब उसने ताइवान को लेकर चैलेंज कर दिया है। तो ताइवान के मुद्दे पर पहले चीन क्या कहा करता था, एक देश दो व्यवस्था। जब उसे पूछा ताइवान है कौन, तो कहता है देश तो एक ही है, सिस्टम दो है। तो ताइवान से पूछा गया अच्छा अच्छा इसका मतलब है चाइना का सिस्टम दो है, इसका मतलब है कि ताइवान में लोकतंत्र है, चीन में साम्यवाद है। ताइवान का कैपिटलिस्ट मॉडल है, चीन का सोशलिस्ट मॉडल है, सिस्टम दो है। वहाँ चुनाव होता है, हमारे यहाँ एक दल है, वहाँ बहुदलीय व्यवस्था है, तो सिस्टम दो है, है हमारे यहाँ व्यवस्था एक। तो अब सवाल है सिस्टम अगर दो है तो आपने बगल में पूंजीवाद को अपना रखा है। सिस्टम अगर दो है तो आपकी समाजवादी विचारधारा कैसी, और सिस्टम दो है तो आपको इस बात के आधिपत्यवादी देश। भाई देखिए पावर पॉलिटिक्स का लॉजिक तो यही है। यथार्थवादी ये कहता है एक छोटा मोटा पड़ोसी सब आपकी, सब आपके गुणगान करने चाहिए। यथार्थवादी क्या है, आप गांव में जाएं तो बाकी सब लोग भैया जी आ गए, भैया जी आ गए, भैया जी जिंदाबाद जिंदाबाद, ये यथार्थवादी पॉलिटिक्स है। अब ये नहीं कि आप गए और पता चला कोई किसी आदमी ने आपका रास्ता ही रोक दिया। ये पावर पॉलिटिक्स का मतलब है या किसी सामान्य राज्य का मतलब है? इससे इससे सिंह पेन कहा नहीं नहीं, अब ये एक देश दो सिस्टम नहीं, एक देश एक सिस्टम। इसका मतलब यह है कि इसका मतलब है चीन पूरी सेमीकंडक्टर की इकोनॉमी पर नियंत्रण कर लेगा, चीन के पास बड़ा आर्थिक साम्राज्य आ जाएगा। लेकिन इसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी किसकी? अमेरिका की। तो सवाल ये, अगर चाइना अगर ताइवान पे हमला कर देगा तो अमेरिका ताइवान को बचा लेगा? ये भी दुनिया का सबसे पेचीदा सवाल होगा, क्योंकि दोनों के पास परमाणु बम है, दोनों के पास परमाणु बम है। और चाइना तो चाहे आज ले ले ताइवान को, हकीकत की बात तो ये है भाई चाइना बगल में है, लेकिन चाइना प्यार से लेना चाहता है, क्योंकि चाइना बल का प्रयोग करेगा तो बाकी सारे छोटे छोटे राज्य डर जाएंगे। चाइना के पास पावर तो इतना है कि वो भाई सबसे बड़ी नेवी उसकी साउथ चाइना में उसी की है, जब चाहे तो कंट्रोल कर ले, लेकिन वो इस बात को वैचारिक रूप में आगे बढ़ावा देना चाहता है। इसीलिए अभी हुआ, अभी लेटेस्ट विवाद क्या था, लेटेस्ट विवाद तब हुआ और मामला गड़बड़ाया कैसे, क्योंकि अमेरिका कह रहा है नहीं लोकतंत्र रहेगा, पूंजीवाद रहेगा। ताइवान के लोगों से पूछा गया तुम क्या कहोगे, कहा इंडिपेंडेंट रहेंगे, हमें बोलने की आज़ादी चाहिए, हमें डेमोक्रेसी चाहिए। ताइवान के लोगों से कहा गया ऐसा डेमोक्रेसी चाहिए तो ठीक है, चीन के साथ चले जाओ, वहाँ रखे रहना। कहा ना भाई चीन में जाएंगे सब खल्लास हो जाएगा। तो उनसे पूछा गया इतना डर क्यों रहे हो? उनका हांगकांग को देखो, हांगकांग को पहले चीन ने ले लिया और ब्रिटेन ने हांगकांग को सौंपा था नाइन्टी सेवन में।
तो चीन ने आश्वासन दिया, चिंता मत करना। ब्रिटेन ने कहा, भाई देखो हम हांगकांग दे रहे हैं, लोकतंत्र लगा के रखना, लोकतंत्र खत्म मत करना। यहाँ इंडिया को देखिए, पुडुचेरी फ्रांसीसियों से हमने लिया, फ्रांस से समझौता किया, तो फ्रांस ने कहा देखो यहाँ कल्चर तोड़ना मत, इसलिए हमने पुडुचेरी को आज तक यूटी बना रखा है। तीन पुडुचेरी का क्षेत्र तीन प्रांत में है, ये समझौता है। देखो दोस्तों, वादा हम निभाते हैं, हम लोकतांत्रिक हैं। चीन वादा वादा नहीं निभाता। ब्रिटेन ने कहा तो लोकतंत्र रखना, चीन का रख लूंगा, चलो जाओ। उसके बाद चुनाव आने की बारी आई, चीन के कम्युनिस्ट पार्टी ने अनाउंस किया, एक आदमी या चीन के कम्युनिस्ट पार्टी जा रहा है, हांगकांग के भाइयों बहनों उसी को एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में चयनित कर लो। हांगकांग के लोगों ने कहा ना ना, ऐसा चुनाव नहीं होता, हम बताएंगे कैंडिडेट कौन है, कैंडिडेट बहुत सारे होंगे। कम्युनिस्ट पार्टी ने कहाँ से विचार लाए? उनका लोकतंत्र में ही होता है। चीन ने कहा ये हमारे यहाँ नहीं चलेगा, एक उम्मीदवार हम दे रहे हैं उसी का चुनाव कर लो। ऐसा चुनाव होता है क्या? मैं कहूँ देखो एक मेरे पास पेन है, चुनाव कर सकते हो, एक ही पेन है, चुनाव क्या है? तो आपका भी ऑप्शन है ना, एक ही ले लो। चुनाव तीन चार में होता है, एक में होता है। और उसके बाद हांगकांग में लफड़ा शुरू हुआ, उसके बाद हांगकांग के लोगों ने आंदोलन करना शुरू किया। और एक बात याद रखिए, चीन की कहावत है, एक बार जो आंदोलन कर दिया दोबारा आंदोलन करने लायक रहेगा नहीं, याद रखिएगा हमेशा। चीन में आप एक बार आंदोलन कर सकते हैं, उसके बाद तो राज्य ऐसा पीटता है। और उसके बाद चीन ने क्या किया, ऐसे ऐसे कानून हांगकांग में थोप दिए, हांगकांग वाले बैठ गए। वैसे भी ज़्यादा पढ़ा लिखा आदमी आंदोलन बहुत कर नहीं पाता, तो हांगकांग वाले बैठ गए। ये ताइवान वालों ने देखा, तो अभी चीन क्या कहता है, चिंता मत करो, तुम एक बार आ जाओ, जो कहोगे हम मान लेंगे। ताइवान ने कहा ना ना भाई, अब हम देख चुके हैं, तुम क्या कहते हो क्या करते हो, इसीलिए बड़ा बड़ा गड़बड़ है, अब तुम्हारे पास हम आएंगे नहीं। चीन कहता प्यार से आ जाओ, नहीं फिर अभी तो हम साम और दाम की बात कर रहे हैं, उसके बाद हमारे पास दंड भी है। अब ताइवान अमेरिका के पास गया, ताइवान ने कहा भाई धमका रहा है ये। और उसके बाद देखिए अमेरिका ने क्या, अमेरिका ने क्या किया, अमेरिका ने नैन्सी पेलोसी को भेजा। नैन्सी पेलोसी का मतलब जानते हैं, वहाँ की रिप्रेजेंटेटिव हाउस की स्पीकर। नैन्सी पेलोसी का मतलब है कि हमारे यहाँ लोकसभा स्पीकर कहीं जाए, तो मतलब क्या था, लोकसभा स्पीकर जा रहे हैं, इसका मतलब ये हो गया कि हम ताइवान के लोकतंत्र का समर्थन करते हैं, ये हमारे यहाँ का स्पीकर और वहाँ के यहाँ जा रहा है। और चाइना ने कहा हिम्मत हो तो घुस के दिखा दो। अमेरिका ने नैन्सी पेलोसी को फाइटर जेट को एस्कॉर्ट करने के लिए चार चार फाइटर जेट भेजे। अमेरिका ने कहा हिम्मत हो तो रोक के दिखा दो। नैन्सी पेलोसी गई, अमेरिका ने बड़ा हंगामा, चाइना ने कहा देखो ये आधिपत्यवादी नीति है, ये हमारे क्षेत्र में अतिक्रमण है। अमेरिका ने कहा ना हमारे दोस्त ने बुलाया है, हम जा रहे हैं। तो सवाल ये है कल के लिए अब अमेरिका, अब चीन क्या करता है, हर तीसरे दिन कोई ना कोई सैनिक अभ्यास करता है और जहाज यहाँ से उड़ते हैं। ताइवान कहता भाई अब गए, अमेरिका कहता है यार चिंता मत करो, अभी हम हैं। ताइवान कहता है अरे भाई रोज ही जहाज उड़ाता है यहाँ से। अरे भाई ताइवान, ताइवान और कहाँ चाइना, अरे ये खली है राजपाल यादव, जब चाहेगा ठोंक पीट देगा। मामला यह है, अमेरिका क्या दिखाना चाहता है? अमेरिका दिखाना चाहता है ये तानाशाह जब बढ़ेगा तो छोटे राज्यों की सुरक्षा खतरे में जाएगी, चाहे वो यूक्रेन हो चाहे वो ताइवान हो। अमेरिका ही दिखाना चाहता है। और इसे चीन अभी सतर्क है। चीन बस इस बात को वेट कर रहा है कि हमारा नुकसान दुनिया में ना हो, क्योंकि जैसे ही ताइवान पर अतिक्रमण होगा, जो फिलीपींस है, जो ब्रुनई है, घबराएगा नहीं घबराएगा? कल के लिए हम नेपाल को अगर पीट दें तो भूटान कुछ कहने की जरूरत पड़ेगी? भूटान तो वैसे डर जाएगा। तो अगर हम नेपाल पर हमला कर सकते हैं तो भूटान, बांग्लादेश तो हो सकता है कि फिर वो भी डर जाए। इसे चीन इसको सॉफ्ट तरीके से इंटीग्रेट करना चाहता है, अमेरिका होने नहीं देना चाहता। और आने वाली दुनिया में जरा सोच के देखिए तो क्या परमाणु बम अगर रहेगा तो एक संघर्ष कहाँ तक जाएगा? इसे यूक्रेन का मामला नहीं है। देखिए मुद्दा कहाँ होता है, मामला यूक्रेन का नहीं है, मामला लोकतंत्र वर्सेस तानाशाही का है। मामला यूक्रेन का ताइवान का नहीं है, मामला लोकतंत्र वर्सेस तानाशाही का है, मामला अमेरिका वर्सेस रसिया का है। मामला यह है कि दुनिया में वर्ल्ड ऑर्डर कौन मेंटेन करेगा, अमेरिका या चाइना? अमेरिका चाइना। तो ये मुद्दे होते हैं, इसलिए तो आप देखें। और दूसरी बात, बस चाइना ने कह रखा है चिंता मत करो, तुम अमेरिका को उधर उलझा के रखो। पुतिन, पुतिन ने कहा मैं तो इनको पसीने छुड़ा दूंगा, तुम चिंता मत करो। अब हमारे पास वैसे भी 45 के बाद जो हथियार थे जंग खा रहे थे, हमें वैसे खोखा सब निकालना था, तो हमें कोई मैदान चाहिए था, यूक्रेन मिल गया है, मैं इसको पीट पाट के ठीक कर दूंगा, तब तक तुम बस अमेरिका को इधर फंसा दो, अमेरिका को इधर फंसा दो। अब सवाल ये है आने वाली दुनिया में, इसलिए ये वर्ल्ड अगर मल्टीपोलर है तो बड़ा ही अनस्टेबल है, कब क्या हो जाएगा ये बता नहीं सकता। लेकिन आप कहोगे सर कोई निश्चित बताओ परमाणु बम चलेगा नहीं चलेगा, पहले ये बात बताओ आप मुझे। यही हम आईआर में ऐसी भविष्यवाणी नहीं कर पाते जैसी मौसम विज्ञान में होती है। यही पे मानवीय विषय फिजिक्स जैसा नहीं होता, हम प्रायिकता में बात करते हैं और प्रायिकता ये है कि चांसेस कम है, और प्रायिकता है, अब प्रायिकता रसिया और चाइना में, रसिया की प्रायिकता तो अलग अलग है कि प्रायिकता पहला, इसलिए आप याद रखेंगे अमेरिका क्या कर रहा है, चीन के अंदर ही विद्रोह उठवा रहा है। अमेरिका ची-, अम, अ, अ, अमेरिका क्या कर रहा है, रसिया में देख बेगनर पुतिन की सत्ता को अंदर से चुनौती आ गई तो बाहर से तोड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये डिप्लोमेसी है। अमेरिका रसिया से परमाणु हथियार से लड़ेगा नहीं, तो ऑप्शन एक है परमाणु हथियार का संग्रह सबसे लास्ट ऑप्शन होगा। पहला ऑप्शन है पुतिन को अलोकप्रिय बनाया जाए, पुतिन को सत्ता से बाहर किया जाए। दूसरा ऑप्शन उसके पास है पुतिन को डिवाइड किया जाए। तीसरा ऑप्शन है पुतिन को अलग थलग किया जाए। साम दाम दंड भेद तो लास्ट में चले, क्योंकि मामला परमाणु हथियारों का है। इसे मल्टीपल मल्टीपोलर दुनिया बड़ी अनस्टेबल है। लेकिन भारत क्या मानता है? भारत मानता है अमेरिका तुम आ जाओ इधर, अगर चाइना इधर अमेरिका से टकरा गया तो भारत तरफ अमेरिका पाएगा क्या? भारत कहता है जल्दी वार करो यार, इधर छोड़ क्यों रखे हो, अमेरिकन के धीरे धीरे आएंगे। हमने कहा ना ना, क्योंकि अगर चाइना इधर फंसेगा तो हमारी सीमा पर आएगा या नहीं आएगा, तो हमारी सीमा कैसे बचेगी? इसको इधर फंसा के। इसे याद रखिए, अगर इधर वजीर को बचाना है तो हाथी को इधर फंसाइए, हाथी को घोड़े से रोकिए। यही तो शतरंज है। शतरंज में गेम का एक फील्ड होता है, चार चार कोने खुले होते हैं।